सो दोस्तों, जिस तरह से हमने ट्रेन नंबर zero four double zero five के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दिया है, अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। सो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय शंकर चौहान स्वागत करता हूं आप सभी का इस gyan गंगा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ट्रेन नंबर zero four double zero five के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि ये गाड़ी सीतामढ़ी से न्यू दिल्ली तक चलाई जाएगी। और दोस्तों इसके पहले इस रूट पे लिच्छवी एक्सप्रेस चलती थी और उसी के जगह पे ये लिच्छवी एक्सप्रेस के ही जगह पे ये ट्रेन चलाई जा रही है। तो दोस्तों ये कोविड नाइन्टीन के तहत स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है और कल से इसकी जो जर्नी है वो स्टार्ट हो जाएगी, यानी कल से ये गाड़ी चलना स्टार्ट हो जाएगी। आज अठारह तारीख है और कल उन्नीस तारीख से ये गाड़ी चलना स्टार्ट हो जाएगी और अप और डाउन दोनों दिशा में ये गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी उन्नीस तारीख को। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों ये गाड़ी बिहार से चल के यूपी होते हुए दिल्ली तक जाती है और इस ट्रेन की सारी डिटेल्स मैं आपको दूंगा, जैसे कि ये ट्रेन कितना बजे सीतामढ़ी से निकलती है, कितना बजे कौन से स्टॉप पे पहुंचती है और किस क्लास में आप इसका टिकट लेते हैं तो कितना आपको किराया लगने वाला है। आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। सो प्लीज़ दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों मैं इस चैनल पे IRCTC railway से अपडेट और न्यू ट्रेन के बारे में जानकारी देते रहता हूँ। तो दोस्तों मैंने इस ट्रेन की सारी इन्फॉर्मेशन पहले से ही अपने कंप्यूटर में लिख रखा है और यहाँ पे आप देखेंगे ट्रेन नंबर दिया गया है zero four double zero five और ये सीतामढ़ी से आनंद विहार टर्मिनस तक चलाई जा रही है, जो कि कोविड नाइन्टीन के तहत स्पेशल ट्रेन है। दोस्तों ये ट्रेन सप्ताह में पूरे दिन चलती है, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। आप किसी भी दिन चाहें तो इस ट्रेन से सफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर इसके फेयर और कोचेस की बात की जाए, क्लास और किराया की बात की जाए तो दोस्तों इसमें फर्स्ट एसी पहले था लिच्छवी एक्सप्रेस में, लेकिन अब उसे हटा दिया गया है। यहाँ पे केवल second AC, third AC, sleeper और टू सिटीजन यानी चालू डब्बे यहाँ पे हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर आप सेकेंड एसी में इसका टिकट लेते हैं तो दो हज़ार पचहत्तर रुपये आपको किराया लगने वाला है। वहीं अगर आप थर्ड एसी में इसका टिकट लेते हैं तो एक हज़ार चार सौ चौवालीस रुपये लगने वाला है, तो एक हज़ार चार सौ चालीस रुपये लगने वाला है। और अगर आप इसका स्लीपर का टिकट लेते हैं तो पाँच सौ पैंतीस रुपये लगेगा और अगर आप चालू का टिकट लेते हैं तो तीन सौ पच्चीस रुपये लगने वाला है। यही दोस्तों अगर इसकी तत्काल की बात की जाए, अगर आप इसका तत्काल में टिकट लेते हैं थर्ड एसी का तो दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस सौ रुपये लगने वाला है। और अगर आप सेकेंड एसी का इसका टिकट लेते हैं तत्काल में तो एक हज़ार आठ सौ साठ रुपये लगने वाला है। और अगर आप स्लीपर में इसका तत्काल टिकट लेते हैं तो आपको यहाँ पे सात सौ तीस रुपये पड़ने वाला है।
वहीं दोस्तों अगर इसका आप चालू में तत्काल टिकट लेते हैं तो आपको तीन सौ चालीस रुपये लगने वाला है। दोस्तों ये गाड़ी टोटल ग्यारह सौ तिरानवे किलोमीटर की दूरी तय करती है और जो इसका टाइम है वो 26 घंटे 20 मिनट में ये गाड़ी अपने दूरी को तय करती है। यहाँ पे दोस्तों इस रूट पे इसकी एवरेज स्पीड की बात की जाए तो 45 यानी 45 से 50 के आसपास इसकी स्पीड रहती है। और यहाँ पे दोस्तों इस गाड़ी के टोटल उनतालीस स्टॉपेज हैं, यानी जब यह गाड़ी सीतामढ़ी से चलती है तो टोटल इसके उनतालीस स्टॉपेज हैं। और यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। सो दोस्तों ये गाड़ी जब सीतामढ़ी से निकलती है तो दो बज के पंद्रह मिनट पे निकलती है और उसके बाद इसका अगला स्टॉप आता है जो है रुद्री सैदपुर। और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी पहुंचती है दो बज के तैंतीस मिनट पे। यहाँ पे दो मिनट का इसका ठहराव होता है और इसके बाद यहाँ तक ये गाड़ी 24 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका तीसरा नंबर स्टॉप आता है जो कि है मुजफ्फरपुर जंक्शन। और मुजफ्फरपुर जंक्शन पे गाड़ी चार बज के पैंतीस मिनट में पहुंचाती है सुबह में और यहाँ पे तीस मिनट यानी आधा घंटा का यहाँ पे स्टॉप होता है और पैंसठ किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद इसका चौथा नंबर स्टॉप आता है जो कि है गोरौल। और यहाँ पे दोस्तों पाँच बज के दो मिनट पे गाड़ी पहुंचाती है, दो मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है और इक्यानवे किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय कर लेती है। इसके बाद दोस्तों इसका पांचवा नंबर स्टॉप आता है जो कि है भगवानपुर। और यहाँ पे दोस्तों ये गाड़ी पहुंचाती है पाँच बज के तेरह मिनट पे, दो मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है और 99 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका छठा नंबर स्टॉप आता है जो कि है हाजीपुर जंक्शन। यहाँ पे पाँच बज के पचास मिनट पे पहुंचती है, पाँच मिनट का स्टॉप होता है और 119 किलोमीटर की दूरी गाड़ी यहाँ तक तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका सातवां नंबर स्टॉप आता है जो कि है सोनपुर जंक्शन। और यहाँ पे गाड़ी दोस्तों छह बज के दो मिनट पे पहुंचती है, दो मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है और 124 किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका आठवां नंबर स्टॉप आता है जो कि है परमानंदपुर। और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी छह बज के तीस मिनट पे पहुंचती है सुबह में और दो मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है, 131 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका नौ नंबर स्टॉप आता है जो कि है नया गांव। और यहाँ पे गाड़ी छह बज के अड़तीस मिनट पे पहुंचती है, दो मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है और 136 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका 10 नंबर स्टॉप आता है जो कि है शीतलपुर। और यहाँ पे दोस्तों ये गाड़ी छह बज के सैंतालीस मिनट में पहुंचती है, दो मिनट का यहाँ पे स्टॉप होता है और एक सौ तिरासी किलोमीटर की दूरी, एक सौ तिरालीस किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका 11 नंबर आता है जो कि है विधवारा। और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी छह बज के पचपन मिनट में पहुंचती है, दो मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है और एक सौ किलोमीटर की दूरी ये गाड़ी यहाँ तक तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका 12 नंबर स्टॉप आता है जो कि है अवतार नगर और यहाँ पे सात बज के चार मिनट पे गाड़ी पहुंचती है, एक मिनट स्टॉप लेती है और एक सौ तिरपन किलोमीटर की दूरी ये गाड़ी यहाँ तक तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका तेरह नंबर स्टॉप आता है जो कि है बड़ा गोपाल और यहाँ पे सात बज के बारह मिनट पे गाड़ी रुकती है, पहुंचती है, दो मिनट का यहाँ पे स्टॉप लेती है और एक सौ अट्ठावन किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका चौदह नंबर स्टॉप आता है जो कि है डुमरी जवारा और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी सात बज के उन्नीस मिनट पे पहुंचाती है, एक मिनट ठहराव है इसका और एक सौ बासठ किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका पंद्रह नंबर स्टॉप आता है जो कि है गोल्डनगंज और यहाँ पे गाड़ी दोस्तों सात बज के पच्चीस मिनट पे पहुंचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है, एक सौ सड़सठ किलोमीटर की दूरी गोल्डनगंज तक यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका सोलह नंबर स्टॉप आता है जो कि है छपरा और छपरा में दोस्तों गाड़ी आठ बज के बीस मिनट पे पहुंचती है, दस मिनट का ठहराव है, दस मिनट रुकती है और एक सौ अठहत्तर किलोमीटर की दूरी यहाँ तक तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका सत्रह नंबर स्टॉप आता है जो कि है एकमा और यहाँ पे दोस्तों ये गाड़ी आठ बज के तिरालीस मिनट में पहुंचती है, एक मिनट का ठहराव लेती है और दो सौ छह किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका अट्ठारह नंबर स्टॉप आता है जो कि है दरौंधा जंक्शन और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी नौ बज के आठ मिनट में पहुंचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और दो सौ इक्कीस किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका उन्नीस नंबर स्टॉप आता है जो कि है सीवान जंक्शन और सीवान जंक्शन दोस्तों गाड़ी नौ बज के पचास मिनट पे पहुंचती है, पाँच मिनट का ठहराव लेती है और दो सौ उनतालीस किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका 20 नंबर स्टॉप आता है जो कि है मैरवा और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी दस बज के पंद्रह मिनट में पहुंचती है, दो मिनट का स्टॉप लेती है और 260 किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका 21 नंबर स्टॉप आता है जो कि है भटपर रानी और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी दस बज के तीस मिनट में पहुंचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और दो सौ पचहत्तर किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी चलती है। इसके बाद दोस्तों इसका 22 नंबर स्टॉप आता है जो कि है भटनी और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी यूपी में इसकी एंट्री होती है यानी उत्तर प्रदेश में होती है। इसके बाद इसके पहले जो 21 स्टेशन तक गाड़ी चलती है ये होता है बिहार में। तो भटनी में दोस्तों इसका टाइम जो है वो है ग्यारह बज के बीस मिनट, यहाँ पे 25 मिनट का ठहराव लेती है और गाड़ी दो सौ सत्तासी किलोमीटर की दूरी यहाँ तक तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका तेईस नंबर स्टॉप आता है जो कि है सलेमपुर जंक्शन और यहाँ पे गाड़ी दोस्तों ग्यारह बज के तैंतीस मिनट में पहुंचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और दो सौ अंठानवे किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका चौबीस नंबर स्टॉप आता है जो कि है लार रोड और यहाँ पे गाड़ी दोस्तों ग्यारह बज के छियालीस मिनट में पहुंचती है, दो मिनट का स्टॉप लेती है और तीन सौ सात किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका 25 नंबर स्टॉप आता है जो कि है बेलथरा रोड और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी बारह बज के एक मिनट पे पहुंचती है दिन में, दो मिनट का यहाँ पे ठहराव लेती है और 320 किलोमीटर की दूरी गाड़ी यहाँ तक चलती है। इसके बाद दोस्तों इसका 26 नंबर स्टॉप आता है जो कि है मऊ जंक्शन और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी बारह बज के चालीस मिनट पे पहुंचती है और यहाँ पे पाँच मिनट का ये गाड़ी ठहराव लेती है, 355 किलोमीटर की दूरी तय करती है। सो दोस्तों बेलथरा और मऊ रोड के बीच में एक और स्टेशन पड़ता है जो कि है इंदारा जंक्शन, लेकिन वहां पे इस गाड़ी का स्टॉप नहीं है। इसके बाद दोस्तों 27 नंबर स्टॉप आता है जो कि है जखनिया, और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी तेरह बज के पाँच मिनट पे पहुंचती है, एक बज के पाँच मिनट पे, दो मिनट का ठहराव लेती है और तीन सौ पचासी किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका सारनाथ स्टॉप आता है जो कि तेरह बज के उनसठ मिनट पे पहुंचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और चार सौ अड़तीस किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका उनतीस नंबर आता है स्टॉप और वो है वाराणसी जंक्शन। यहाँ पे दोस्तों गाड़ी चौदह बज के चालीस मिनट पे पहुंचती है, पंद्रह मिनट यहाँ पे इस गाड़ी को रोका जाता है और इसके बाद चार सौ अड़तालीस किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है सीतामढ़ी से वाराणसी तक। इसके बाद दोस्तों इसका तीस नंबर स्टॉप आता है जो कि है भूलनपुर, और यहाँ पे गाड़ी दोस्तों पंद्रह बजे पहुंचती है यानी तीन बजे, और यहाँ पे एक मिनट का ठहराव लेती है, चार सौ चौवन किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका इकतीस नंबर स्टॉप आता है जो कि है मागो सिंह, और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी पंद्रह बज के पैंतालीस मिनट पे पहुंचती है, दो मिनट का स्टॉप लेती है और चार सौ पंचानवे किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका ज्ञानपुर रोड स्टॉप आता है जो कि है बत्तीस नंबर, और यहाँ पे गाड़ी दोस्तों सोलह बज के दस मिनट पे पहुंचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और गाड़ी पाँच सौ आठ किलोमीटर की दूरी यहाँ तक तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका तैंतीस नंबर स्टॉप आता है जो कि है प्रयागराज रामबाग, और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी अठारह बज के तैंतीस मिनट पे पहुंचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और पाँच सौ सत्तर किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका चौंतीस नंबर स्टॉप आता है जो कि है प्रयागराज जंक्शन, और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी उन्नीस बजे पहुंचती है, दो यहाँ पे दस मिनट का ये ठहराव लेती है और पाँच सौ बहत्तर किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका कानपुर सेंट्रल स्टॉप आता है और यहाँ पे दोस्तों बाईस बज के तीस मिनट पे गाड़ी पहुंचती है, यहाँ पे पाँच मिनट का स्टॉप है इसका और सात सौ सड़सठ किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका छत्तीस नंबर स्टॉप आता है जो कि है अलीगढ़ जंक्शन, और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी दो बज के बारह मिनट पे पहुंचाती है और यहाँ पे दोस्तों दो मिनट का ठहराव होता है और एक हज़ार चौहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो दोस्तों ये गाड़ी जो दो बज के बारह मिनट पे पहुंचाती है ये रात के दो बज के बारह मिनट पे, और इस गाड़ी को दूसरा दिन लग जाता है। और इसके बाद दोस्तों इसका सत्ताईस नंबर स्टॉप आता है जो कि है खुर्जा जंक्शन, और यहाँ पे दो बज के चौवालीस मिनट पे गाड़ी आपको पहुंचाती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और ग्यारह सौ अट्ठारह किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका गाजियाबाद स्टॉप आता है और यहाँ पे अड़तीस नंबर इसका स्टॉप होता है। चार बज के दो मिनट पे आपको गाड़ी पहुंचाती है गाजियाबाद में, और यहाँ पे दोस्तों दो मिनट का इस गाड़ी का स्टॉप होता है। ग्यारह सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी गाड़ी यहाँ तक तय करती है गाजियाबाद तक। इसके बाद दोस्तों इस गाड़ी का लास्ट स्टॉप आता है जो कि है आनंद विहार टर्मिनस, और यहाँ पे दोस्तों ग्यारह सौ तिरानवे किलोमीटर की गाड़ी पूरी दो दिन में ये तय करती है और यहाँ इस गाड़ी का लास्ट स्टॉप होता है। सो दोस्तों जिस तरह से हमने ट्रेन नंबर zero four double zero five के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दिया है। अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। सो दोस्तों फाइनली आज की इस वीडियो में बस यही। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। आपकी अगर कोई राय है, कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। सो दोस्तों फाइनली आज की इस वीडियो में बस यही। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।